soybean ki sabji में अगर आपके भी टेस्ट नहीं आ पाता है ना, तो चिकेन मटन जैसे ये टेस्टी बनेगी और बेहतरीन रंग के साथ ये बन के तैयार होगी। तो जानिए खास तरीका इसे मैंने कैसे बनाया है, चाय पत्ती डाल के। जी हाँ दोस्तों, घर में जो चाय की चाय पत्ती होती है ना, उसी से इस मसाले को मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही बेहतरीन स्वाद के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को, जो बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से मैंने बनाई है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको न्यूट्रेला के सोया चंक्स लेने हैं, लगभग 40 से 45 मैंने लिए हैं, उसी के मात्रा में मैं बनाता वाली हूँ। तो सबसे पहले थोड़ा सा पानी लेना है, उबलने के लिए रख देना है और हल्का सा आपको नमक डाल देना है। उसके बाद सोया चंक्स है उसे आपको डाल देना है। 40 से 45 है, 2 से 3 मिनट में ये अच्छी तरह से उबल जाएंगे और साइज भी इसके डबल हो जाएंगे। उबालने से एक फ़ायदा होगा कि जो इसके गंध होते हैं ना वो ख़त्म हो जाएंगे, उसे गंध अभी और भी ख़त्म करने वाले हैं, तभी इसका असली सा जो टेस्ट होगा। फिर आपको लेने हैं ठंडे पानी, उसमें डायरेक्ट आपको डाल देने हैं और अच्छी तरह से हाथों से निचोड़ निचोड़ के जितने भी एक्स्ट्रा पानी है ना सभी को आपको हटा लेने हैं, ताकि इसमें अच्छी तरह से मसाले इसमें अंदर सेट हो जाएं और अच्छी तरह से इसका भरपूर टेस्ट आ सके। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने सभी पानी को निचोड़ दिया है और पानी को इसे हटा दिया है। अब ये देखिए चंक्स हमारे तैयार हो चुके हैं। फिर आपको लेना है कढ़ाई और कढ़ाई में हल्का सा मैंने तेल डाल दिया है। उसके बाद आपको डाल देने हैं सोया के चंक्स और अच्छी तरह से लगातार आपको 2 से 3 मिनट अच्छी तरह से भूनना पड़ेगा ताकि इसका जो स्वाद है वो बेहतरीन सा निकल के आए। और ये देखिए 2 से 3 मिनट मैंने भून लिया है। फिर आपको क्या करना है, अब फिर लेना है एक प्याज। ये देखिए मैंने बड़े साइज के प्याज लिए हैं 40 से 45 सोया चंक्स के लिए। और ये देखिए टमाटर है, टमाटर मैंने 2 से 3, ये देखिए साइज आप देख सकते हैं, इसी साइज के मैंने टमाटर को कट कर लिया है। और ये देखिए सोयाबीन को क्या करना है, अच्छी तरह से भूनना है और हाँ थोड़ी सी कढ़ाई आपको जरूर गर्म होने देने के लिए रखना है। फिर एक बर्तन में थोड़े से पानी डालना है और लगभग 1 चम्मच आपको चाय पत्ती डाल देनी है। चाय पत्ती का उपयोग कब करना है अब चलिए मैं वो तरीका बताऊंगी। तो चाय पत्ती में एक उबाला आ चुका है, एक उबाला आने के बाद आपको गैस बंद कर देनी है और वो पानी को रख देना है। उसके बाद आपको लेने हैं तेल, ये देखिए सरसों तेल मैंने लिया है। उसके बाद आपको 1 चम्मच के करीब जीरा डाल देना है और जीरे को अच्छी तरह से फूटने के बाद आपको डाल देने हैं प्याज, जो बारीक कट करिए थे ना, अच्छी तरह से आपको डाल के लगातार आपको अच्छी तरह से भून लेना पड़ेगा। प्याज भूनना बहुत ही ज़रूरी है, तभी इसमें अच्छा सा टेस्ट आएगा और रंग भी आएगा। उसके बाद आधा चम्मच के करीब मैंने लिया है लहसुन का पेस्ट और दोनों को अच्छी तरह से आपको भून लेना। मात्रा आप देख सकते हैं, पहले प्याज मैंने डाला है, उसके बाद लहसुन डाले हैं और अच्छी तरह से आपको लगातार चलाते हुए अच्छी तरह से इसे पका लेने पड़ेंगे। ये देखिए हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। अब चलिए आगे का काम करते हैं। अब क्या डालना है और कैसे डालना है सब चीज़ पूरी जानकारी मैं आज देने वाली हूँ। तो ये देखिए अच्छी तरह से मेरे लहसुन और प्याज भून चुके हैं। उसके बाद आपको डालना है नमक। सबसे पहले आपको नमक डालना है। सोयाबीन में भी मेरे थोड़े से नमक थे तो आपको हिसाब से डालना है।
उसके बाद मैंने डाल दिया है टमाटर और सभी चीज़ों को मिला के आपको लगातार क्या करना है, अच्छी तरह से इसे मिक्स करते रहना है तब तक टमाटर गल ना जाए और अच्छा सा ये सेट ना हो जाए। ये देखिए टमाटर भी हमारे गल चुके हैं और अच्छी सी ये ग्रेवी की जैसी सेट हो चुकी है। ये देखिए बिना पीसे बिना मिक्सर में इसे कुछ भी नहीं करना है, डायरेक्ट मैं इसे बनाने वाली हूँ। अब इसे टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने एक से डेढ़ चम्मच कद्दूकस करके अदरक डाला है। उसके बाद एक हरी मिर्च कट करके डाला है और अदरक आपको हमेशा बाद में डालना है, अगर शुरू में डालेंगे तो थोड़ा सा कड़वा टेस्ट आ जाता है, इसीलिए अदरक को आपको लास्ट में डालना है। और ये सभी चीज़ें भून चुकी है। अब चलिए कुछ मसाले हैं जो मैं अब यूज करने वाली हूँ और कैसे यूज करने वाली हूँ और कौन से मसाले में कौन सा टेस्ट आएगा अब मैं वो भी जानकारी देने वाली हूँ। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिए इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। तो अब मैंने डाला है एक चम्मच भर के धनिया का पाउडर, उसके बाद एक चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने डाला है जीरा का पाउडर, ये देखिए, और थोड़ा सा मैंने डाला है काली मिर्च का पाउडर है तो ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा से टेस्ट आता है। और हल्की सी मैंने डाली है हल्दी, और हल्दी डालने के बाद आपको मिर्ची डालना है, और मिर्ची मेरे सिंपल वाले हैं, अगर कश्मीरी लाल मिर्च है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो फिर ये सिंपल वाले जो लाल मिर्च होते हैं ना, बस आधा चम्मच मैंने लिया है, ज़्यादा नहीं डाला है। और उसके बाद क्या करना है, अच्छी तरह से मसाले को लगभग आपको भून लेना है। ये काम आपका हो जाएगा, दो से तीन मिनट लग ही जाएंगे भूनने में। मसाले और प्याज के साथ अच्छी तरह से भूनना जरूरी है। अब चलिए वो टेस्ट कैसे लाए, अब मैं वो जानकारी देने वाली हूँ। तो थोड़ा सा आपको डालना है किचन किंग मसाला। अगर मीट के जैसे टेस्ट लाना है तो आपको मीट मसाला डालना पड़ेगा, और अगर आपको चिकन वाला टेस्ट पसंद है तो चिकन मसाले डालने पड़ेंगे। तो सबसे पहले आपको डालना है सब्जी मसाला। ये देखिए मात्रा मैंने कितनी कम रखी है मसाले की, आप देख सकते हैं। फिर मैंने डाला था मटन मसाला, बस दो ही मसाले मैं डालने वाली हूँ। उसके बाद क्या करना है, आपको लगातार फिर से वही काम करना है, एक से दो मिनट मसाले डालने के बाद आपको भूनते रहना पड़ेगा। और ये देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ चुका है और मसाले में बहुत ही अच्छी सी लाजवाब खुशबू भी आ रही है। अब अच्छी तरह से भूनने के बाद आपको देख सकते हैं कितना अच्छा सा बेहतरीन कलर आ चुका है। अब चलिए मैं वो जानकारी देने वाली हूँ जिससे इसकी ग्रेवी काफ़ी टेस्टी बनने वाली है। तो सबसे पहले आपको मसाले भून लेने हैं। अब मसाले भूनने में पूरे अच्छी तरह से ये देखिए तेल आपका बाहर छूट रहा है मसाले में और जाली जैसी पड़ रही है, तो समझ लीजिए आपके मसाले परफेक्टली भून चुके हैं। अब चलिए मैं आगे इसे कैसे उपयोग करने वाली हूँ, अब मैं वो तरीका बताती हूँ। तो सबसे पहले आपको डाल देने हैं सोया चंक्स, ताकि इसमें भी अच्छा सा टेस्ट आ जाए और अच्छी तरह से मिक्स करके आपको भून लेना है। ये भी काम एक से दो मिनट का होगा, ज़्यादा नहीं होगा। एक से दो मिनट में ही अच्छी तरह से मसाले में कोट हो जाएंगे और मसाले का जो स्वाद है अच्छी तरह से सोया चंक्स में भी आ जाएगा। एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब चलिए चाय की जो चाय पत्ती है अब मैं उसका यूज करने वाली हूँ। तो क्या करना है, चाय पत्ती को अच्छी तरह से छान लेना है और जो इसके पानी है ना, पानी का आपको इस्तेमाल करना है। ये काम आपका क्या होता है, जब भटूरा बनाते हैं ना, छोला भटूरा जो काबुली चने वाले होते हैं, उसमें भी यही टेक्निक का यूज होता है। अगर आपने मेरे चैनल में नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं किस तरह छोले भटूरे में रंग लाया जाता है, मैंने उसमें भी ये जानकारी दी है। तो यही काम आपको इसमें भी करना है और अच्छी तरह से हल्का सा पानी देना है, जितना आपको ग्रेवी लगता है आप दे सकते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए गरम मसाला और आमचूर पाउडर बहुत ही दो चुटकी के करीब मैंने डाला है और जितना आपको ग्रेवी की आवश्यकता है आप उसके हिसाब से आप रख सकते हैं। और ये देखिए कलर, देखिए कलर कितना ही ज़बरदस्त आया है। अभी मैं थोड़े से पानी ऐड और करूँगी। और ये देखिए हल्का सा पानी मैंने फिर से ऐड किया है। गैस की फ्लेम आपको लो कर देनी है और उसी बीच आपको क्या करना है, कवर लगा के थोड़ी देर छोड़ देना है। कवर लगा के पकाएंगे तो इसका और भी प्यारा सा रंग आके निखर के आएगा। और ये देखिए अब मैं दिखा रही हूँ आपको, ये देखिए परफेक्ट रंग आपका ये सब्जी का तैयार हो जाएगा। इसी तरह से होटल रेस्टोरेंट में बनाई जाती है, जो बहुत ही सीक्रेट तरीका होता है, इसीलिए आप भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। टेस्ट के अनुसार आप धनिया पत्ती डाल सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।